आज भारत अपना 24वां विजय दिवस मना रहा है, पर क्या वास्तव में ये विजय इतनी आसान थी? 26 जुलाई 1999 कारगिल की जीत का स्मरण करने के साथ साथ वो बलिदान जानने भी आवश्यक हैं जिनके कारण ही यह सब संभव हुआ। इस बीच स्मरण होता है उस एक वीर सैनिक का भी जो साहस से पाकिस्तानी सेना से लड़े, पर उसी सेना ने जो उनके साथ किया वो इतिहास के पन्नों में बार-बार पाकिस्तान को शर्मसार करेगा। उन साहसी वीर का नाम है Captain Saurabh Kalia, जो सिर्फ 22 साल की आयु में देश के लिए शहीद हो गए। Captain Saurabh Kalia 29 जून 1976 को अमृतसर में जन्मे। बचपन से ही सेना में जाने का सपना था। उन्नीस सौ सत्तानवे में सीडीएस की परीक्षा में उत्तीर्ण हुए और फरवरी 1999 में अपनी पहली पोस्टिंग के तहत 4 जाट रेजिमेंट में शामिल हुए। नौकरी को अभी 4 महीने ही हुए थे कि सूचना मिली कि कारगिल में युद्ध प्रारंभ हो गया है। संदेश मिला कि वहां की चोटियों पर कुछ हथियारबंद लोग देखे गए हैं। सौरभ लेफ्टिनेंट के पद पर थे। वे वही समय था जब कारगिल नियंत्रण रेखा के भारतीय हिस्से में बड़ी तादाद में पाकिस्तानी सैनिक घुसपैठ कर रहे थे। Captain Saurabh Kalia 14 से 15 मई वहां के काकसार क्षेत्र में 13,000 से 14,000 फुट पर अपने 5 जवानों की टीम के साथ पेट्रोलिंग के लिए निकले थे। इसी बीच अकस्मात गोलीबारी होने लगी। कप्तान कालिया की टीम के पास न अधिक हथियार थे न गोला बारूद। इस बीच दुश्मन ने उन्हें बंदी बना दिया। 22 साल के कप्तान कालिया को पाकिस्तानी सेना ने करीब 22 दिनों तक अपनी हिरासत में रखा। अनेकों हथकंडे अपनाए कप्तान सौरभ से यह जानकारी उगलवाने के लिए, पर सिर्फ मुंह की ही खाई। झल्लाए पाकिस्तानी सैनिक अब सीधा बर्बरता पर उतर आए। इतनी भयानक यातनाएं दी गई कि मन विचलित हो जाता है। कप्तान सौरभ और उनके साथियों को गर्म लोहे की रॉड से छेदा गया, हड्डियों पर बेहिसाब वार किए गए, आंखें तक निकाल दी गई। अमानवीयता की सब हदें पार कर कप्तान समेत सभी 5 सिपाहियों के शरीर को क्षत विक्षत करके उन्हें गोली मार दी गई। जून 9 1999 को जब पाकिस्तान की बर्बर सेना ने कप्तान और उनके साथियों का शव भारत लौटाया तो पूरे राष्ट्र में हड़कंप मच गया। अमानवीय कृत्य का आलम यह था कि कप्तान कालिया का परिवार भी उनके शरीर को नहीं पहचान पाया। पर स्पष्ट प्रतीत हो गया था कि किस प्रकार जंग के नियमों की धज्जियां पाकिस्तानी सेना ने उड़ाई हैं। दरअसल कप्तान कालिया प्रकरण में साफ तौर पर अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का खंडन किया गया था। सिर्फ इतना ही नहीं, इस कुकृत्य ने तीसरे Geneva Convention 1949 के युद्ध कैदी अनुच्छेद का भी उल्लंघन किया था। यह जानना आवश्यक है कि भारत और पाकिस्तान दोनों ही देशों ने क्रमशः 1950 और 51 में इस कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किए थे।
कन्वेंशन रूल कप्तान कालिया के संदर्भ में भी प्रयोज्य दिख रहा था, क्योंकि पहली बात यह कि दोनों देशों के बीच सशस्त्र द्वंद्व चल रहा था और दूसरी बात, प्रतिद्वंदी खेमे में अगवा किए गए सैनिक को योद्धा माना जाता है, जिस कारण वे पीओडब्ल्यू की श्रेणी में आते हैं और उन पर किसी भी प्रकार की हिंसा व उनकी जान माल को खतरा पहुंचाना सीधा कन्वेंशन आर्टिकल 13 व मानवाधिकारों का उल्लंघन माना गया है। पर विडंबना यह है कि इतने बरस बीत गए परंतु देश के जवान के परिवार को आज तक इंसाफ नहीं मिला। भारत सरकार ने कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पाकिस्तान के इस मानवीय कृत्य के खिलाफ आवाज उठाई। कप्तान साहब के परिवार भी अंतर्राष्ट्रीय अदालत से कई बार इंसाफ की गुहार लगाई, मगर हर बार निराशा ही हाथ आई। एक बात जरूर साफ है, पाकिस्तानी सेना ने न सिर्फ Captain Saurabh Kalia की हत्या की, उसने हत्या की Geneva Convention की भी, उसने हत्या की सैनिक शब्द के होने की समरसता की। आप बने रहिए the pamphlet के साथ।